नमस्कार दोस्तों, मैं वैभव आपका Horizon Academy में स्वागत करता हूँ। जैसे कि आप देख रहे हो, चार अप्रैल दो हज़ार बाईस को एक एमएसबीटी का सर्कुलर आया है, जिसमें आपका जो समर का एग्जाम है उसके बारे में उन्होंने इम्पोर्टेंट नोटिफिकेशन दी है। उन्होंने उसमें उन्होंने बताया कि उनतीस तारीख उनतीस मार्च को एक ये हुई थी, बैठक हुई थी और उसमें कुछ उन्होंने एग्जाम से रिलेटेड कुछ डिसीजंस लिए हैं। वो डिसीजंस क्या है वो इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूँ। अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। आपके जैसे अभी कोविड आने से पहले जैसे एग्जाम्स होते थे, प्रैक्टिकल एग्जाम्स होते थे, वैसे ही आपके अभी एग्जाम्स होने वाले हैं। कोविड के बाद आपके एमसीक्यू बेस्ड एग्जाम हुए थे, तो अभी ये कोविड के वजह से जो एमसीक्यू बेस्ड एग्जाम थे वो कैंसिल होके पुरानी जो पद्धति थी, पुरानी जो ये थी, उसके उसके तरह से ही आपके वाइवाज और समर एग्जाम होने वाली है। उसके लिए उन्होंने एक और एक एडजस्टमेंट की है कि हर घंटे के लिए उन्होंने क्या किया है, दस मिनट आपको एक्स्ट्रा दिए हैं। तो अगर आपका तीन घंटे का पेपर है तो आपको तीस मिनट एक्स्ट्रा उसमें मिलने वाले हैं। अभी उसमें उन्होंने क्या बोला है कि आपकी जो वाइवाज है, वाइवाज कब होने वाला है, अट्ठाईस मई से लेकर छह जून तक होने वाले हैं। और जो आपके थ्योरी एग्जाम्स है वो आठ जून से लेकर अट्ठाईस जून तक होने वाले हैं। ठीक है, आपके सेकंड क्लास क्लास टेस्ट सत्ताईस तारीख को खत्म होने वाली है, सत्ताईस मार्च को। उसके बाद आपके इमीडिएटली वाइवा चालू होंगे और उसके बाद आठ जून को आपका थ्योरी पेपर स्टार्ट हो जाएंगे। ठीक है, तो अभी ये जो एमसीक्यू बेस्ड एग्जाम का जो ये था वो अभी बंद हो गया है और आपका जो एग्जाम है वो दो हज़ार अठारह उन्नीस के हिसाब से जो एग्जामिन का रेगुलेशन है उसके हिसाब से होने वाला है। ठीक है, तो अभी भी टाइम नहीं गया है, अभी से भी आप एग्जाम का प्रिपरेशन स्टार्ट करते हो तो आप डेफिनेटली अच्छे मार्क्स सिक्योर कर सकते हो। ठीक है, thank you.